नमस्ते। आरोह भाग दो के पाठ चार्ली चैप्लिन यानी हम सब, पाठ संख्या पंद्रह, जिसे vishnu khare जी ने लिखा है, इसको सरल शब्दों में कम से कम समय में यहाँ मैं प्रस्तुत करने का प्रयास करूँगी और मैं Alpana Verma यहाँ इसे प्रस्तुत कर रही हूँ। vishnu khare जी जो एक बहुत ही लोकप्रिय लेखक, कवि और आलोचक हैं, उनके द्वारा इस पाठ में हमें यह बताने की कोशिश की गई है कि चार्ली चैपलिन एक अभिनेता ही नहीं, एक अच्छे इंसान भी थे और उनके भीतर का इंसान कैसा था और उस इंसान ने आज उन्हें अन्य अभिनेताओं से अलग एक अभिनेता के रूप में किस प्रकार प्रतिष्ठित किया है, यह बताने का प्रयास किया है। चार्ली चैप्लिन यानी हम सब यह शीर्षक ही बता रहा है कि लेखक यह कहना चाहते हैं कि चार्ली चैपलिन हमारे जैसा है या हम चार्ली चैपलिन जैसे हैं। हर इंसान को उसके भीतर अपनी छवि दिखती है। चार्ली चैपलिन की विशेषता है कि वह सार्वभौमिक है, अर्थात दुनिया के हर स्थान पर, हर वर्ग में, हर इंसान उसे पसंद करता है। वह सदा चिरयुवा दिखता है और उसके भीतर जो मानवीय स्वरूप है उसमें लोग अपने आप को देखते हैं। और यही कारण है कि चार्ली चैपलिन किसी भी संस्कृति को विदेशी नहीं लगता और साथ ही साथ लोग उसे अपना मानने लगते हैं। अब वह चाहे पागलखाने का मरीज हो या फिर बेहद प्रतिभाशाली आइंस्टीन, सभी उसकी फिल्में देखना पसंद करते हैं, उसके करतब पर हंसते हैं। तो लेखक यहाँ कह रहे हैं, पाठ के शुरू में उन्होंने जिक्र किया है कि उन्नीस सौ उनासी जब ये उन्होंने लेख लिखा है उस समय जन्म शताब्दी मनाई जा रही थी चार्ली चैपलिन की। वे कहते हैं अगर जन्म शताब्दी नहीं भी होती तो उनकी जो फिल्म थी मेकिंग अ लिविंग के पचहत्तर साल पूरे हो चुके होते। और वे कहते हैं कि पांच पीढ़ियों से मनोरंजन करती आ रही हैं चार्ली की फिल्में। और चार्ली की फिल्में होती कैसी हैं, उसमें तो कभी उसे घड़ी ठीक करते हुए दिखाया जाता है, कभी जूते खाते हुए दिखाया जाता है। तो ऐसे उटपटांग दृश्यों के बावजूद उनमें ऐसी क्या खास बात है जो लोग इतना पसंद करते हैं। और लेखक यह भी कह रहे हैं कि उसकी फिल्मों के बारे में लिखना, उसकी फिल्मों की समीक्षा करना, अभी और पचास साल तक संभव नहीं हो पाएगा, या कह रहे हैं कि ये काम और पचास साल तक चलता रहेगा। उस पर लिखना, उसकी बातों को जानना, उसको समझना, बड़े-बड़े समीक्षक इस बात को अभी तक समझ नहीं पा रहे हैं। उन्होंने एक मुहावरा भी इस्तेमाल किया है कि सिर धुन लेते हैं या नेति नेति कहकर उन्होंने इस काम को बंद कर दिया है। तो यहाँ लेखक यह कहना चाह रहे हैं कि जो उनकी फिल्मों की विशेषताएं हैं, क्या विशेषताएं हैं चार्ली की फिल्मों की, कि एक तो उनकी फिल्मों में भाषा का प्रयोग बहुत कम है, अधिकांश मूक हैं जहाँ कोई संवाद नहीं है। और दूसरा, जैसे मैंने पहले बताया कि सार्वभौमिकता है चार्ली चैपलिन के व्यक्तित्व में। और तीसरा कि चार्ली चैपलिन भावनाओं को सामने लाते हैं, अपने एक्सप्रेशंस के द्वारा अपनी बात कहते हैं, उसके भीतर मानवीयता है और वह हमेशा युवा दिखता है। और युवा दिखने का अर्थ है वह हमेशा एक्टिव रहता है, सक्रिय रहता है और वह किसी भी संस्कृति को विदेशी नहीं लगता। यह भी उसकी फिल्मों की खासियत है कि उसकी फिल्मों को देखकर आप यह नहीं सोचेंगे कि हाँ ये अंग्रेज़ी परिवेश में है या ये अंग्रेज़ हैं, ये अंग्रेज़ है चार्ली चैपलिन, नहीं, वो हमारा अपना सा लगता है। और वे कहते हैं कि चार्ली चैपलिन की फिल्मों के जो दृश्य होते हैं, हमारे आसपास कभी ना कभी ऐसा कुछ घटा अवश्य होता है जिससे हम उसको रिलेट कर पाते हैं, यानी उससे हम उसको जोड़ पाते हैं। तो इस तरह से चार्ली चैपलिन की जो फिल्में हैं वो लोगों को पसंद आती हैं क्योंकि उनमें ये सभी खासियत है। और आगे वे कहते हैं कि चार्ली चैपलिन ने वो कर दिखाया जो उससे पहले किसी ने शायद प्रयास भी नहीं किया था। उसने करुणा और हास्य का सामंजस्य अपनी फिल्मों में प्रस्तुत किया। अब भारतीयता की बात करें तो लेखक यहाँ राज कपूर को चार्ली का भारतीयकरण करने का जिम्मेदार मानते हैं। हमारे भारत की, भारत में जो इससे पहले लिखा जा चुका है, जो सृजनात्मक या रचना क्रिएटिविटी थी लिखने में, जो हमारे कहानियाँ, कहानियों की किताबें हैं या हमारे कविताएं हैं या नाटक हैं, उनमें कभी भी करुणा और हास्य को मिला जुला नहीं दिखाया। हमेशा हास्य एक अलग रूप में दिखाया है। नाटकों में विदूषक, संस्कृत नाटकों में हंसाने वाले विदूषक कहलाते थे, राजाओं के खास होते थे वे, राजाओं के दरबार में उनको हंसाने के लिए रखा जाता था। वो तरह तरह के उटपटांग करतब करके अपनी बातों से लोगों को हंसाते थे।
और वे कहते हैं ना ही हमारी जो सोच है उसमें हमने कभी इस बात को स्वीकारा कि एक नायक जो आदर्श है, जिसको हम आदर्श मानते हैं, ऐ-, ऐसा कोई नायक अपने ऊपर हंस भी सकता है, या हमारी जो कहानियां हैं महाभारत या दूसरे जो ग्रंथों के नाम लिए हैं यहाँ पर उन्होंने, तो उसमें वे कहते हैं कि भारत में तो ये परंपरा ही नहीं है और उन ग्रंथों में भी दूसरों पर हंसते हुए प्रसंग हैं, घटनाएं हैं जो भी दूसरों पर हंसते हुए हैं, यानी जो भी हास्य की बातें हैं वो दूसरों का मजाक, दूसरों पर व्यंग करते हुए ऐसा कुछ हुआ है, वह बस वही बताया गया है। लेकिन कोई नायक, कोई व्यक्ति अपने आप पर हंसता हुआ या अपने दुखों पर हंसता हुआ कहीं नहीं दिखाया गया। तो ऐसी मानसिकता के सामने जब राज कपूर चार्ली को आवारा फिल्म में उतारते हैं, अपने द्वारा चार्ली का भारतीयकरण करते हैं, आवारा फिल्म में जो कैरेक्टर था, जो किरदार था, उसने चार्ली जैसा ही एक रूप धरा था। वह अपने ऊपर हंसता था, वह रोता था, हंसता था, हंसते हुए रोता था, रोते हुए हंसता था, वह दुख में भी हंसता था, अपने ऊपर हंसता था। मेरा नाम जोकर में भी इसी तरह का किरदार उन्होंने निभाया, उसमें भी काफ़ी हद तक चार्ली को अपने भीतर उतारा उसने। और इस तरह का प्रयोग करना, जहाँ हमारी भारतीयता, हमारी भारतीय मानसिकता जो इस बात को आसानी से स्वीकार नहीं कर सकती, वहाँ ऐसा साहसिक प्रयोग करने का जो श्रेय जाता है वह राज कपूर को जाता है। और आश्चर्य की बात यह है कि राज कपूर अपने इस प्रयोग में सफल भी रहे। उन्होंने चार्ली का भारतीयकरण किया और लोगों ने उसे पसंद किया, क्योंकि भारतीय साहित्य शास्त्र के विरुद्ध किया गया था यह प्रयोग। परंतु इस प्रयोग ने यह बता दिया कि मानव जीवन में करुणा यदि हास्य में बदल जाए तो मनुष्य अपने दुखों को दूर कर सकता है। और इस फिल्म के बाद तो फिर कई फिल्में आई। दिलीप कुमार ने बाबुल, गोपी, लीडर में इस प्रकार का अभिनय किया और देवानंद ने फंटूश, तीन देवियां आदि। तो इस तरह से एक नए दौर की फिल्मों में शुरुआत हो गई। पाठ के अगले हिस्से में लेखक बता रहे हैं कि चार्ली चैपलिन का जो चरित्र है वह बाहरी है, घुमंतु है, ऐसा कैसे हुआ? और वे कह रहे हैं कि चार्ली चैपलिन ने कभी मध्यवर्गीय बुजुर्ग या उच्च वर्गीय जीवन मूल्यों को नहीं अपनाया। उन्होंने अपनी फिल्मों में अपनी जो उनकी छवि थी, प्रिय छवि ट्रैम्प, जो कि खाना बदोश या आवारा टाइप की, तो वही प्रस्तुत की है। और शायद यही कारण है कि वह लोगों में इतने लोकप्रिय हो सके, अपने आप को सामान्य से सामान्य वर्ग से जोड़ सके।
चार्ली चैपलिन के बारे में, उनके जीवन के बारे में बताते हैं कि उन्होंने अपने जीवन में बहुत से संघर्ष देखे। उनकी माँ एक तलाकशुदा महिला थी और स्टेज की दूसरे नंबर की, दूसरे दर्जे की अभिनेत्री थी। और जब वे मानसिक रूप से रोगी हो गई, मानसिक विक्षिप्त हो गई, तो जिसे पागल कहते हैं हम, तो उसके बाद उन्होंने किस तरह की यंत्रणा, मानसिक यंत्रणा को झेला होगा, इसे समझ पाना बहुत कठिन है। उनका जीवन बहुत ही संघर्षों में बीता था फिल्मों में आने से पूर्व। और उन्होंने उनके जीवन की ऐसी घटना के बारे में बताया जिससे ये पता चलता है कि वे बहुत भावुक भी थे। शुरू से ही उनका स्वभाव ऐसा था। उनकी बायोग्राफी से दो प्रसंग यहाँ बताते हैं कि एक यह कि जब उनकी माँ उन्हें जीसस क्राइस्ट की कहानी सुनाती थी तो कहानी में जब सूली पर चढ़ने का प्रसंग आता था तो माँ और बेटे दोनों रो पड़ते थे। और उसके बाद उन्होंने एक दूसरा प्रसंग बताया जहाँ उन्होंने देखा कि उनके घर के पास के कसाई खाने से एक भेड़ भाग जाती है और उसे पकड़ने के लिए जो पकड़ने वाला व्यक्ति है वो बार बार गिरता पड़ता उसे पकड़ने के लिए भागता है और भेड़ भेड़ यहाँ वहाँ भागती है, भेड़ पकड़ी जाती है। भेड़ को पकड़कर जब ले जाया जा रहा था तो चार्ली सोचते हैं उसके साथ क्या होगा, वे जानते हैं कसाई खाने में उसके साथ क्या होगा, तो उनके मन के भीतर करुणा जागती है। और यहीं इसी घटना से शायद लेखक कहते हैं कि इसी के प्रभाव से हास्य के बाद करुणा चार्ली चैपलिन की भावी फिल्मों का आधार बन गई, या कहें कि आधारभूत मनोभाव बन गई। चार्ली चैपलिन ने ऐसी फिल्मों को बनाया जिसमें सामान्य व्यक्ति के जीवन की वास्तविकताओं को दर्शाया गया है और हमें अपने आसपास की घटनाओं की तरह ही वे लगती हैं। चार्ली ने वर्ण व्यवस्था को तोड़ा क्योंकि चार्ली के अभिनय को प्रत्येक वर्ग, प्रत्येक जाति का व्यक्ति सराहता है। चार्ली ने जीवन के हर कदम पर संघर्षों से लड़ते हुए भी हंसना सीखा है और उसने वर्ण व्यवस्था को तोड़ा है, अर्थात उसके अभिनय को हर वर्ग, हर जाति का व्यक्ति सराहता है और उसमें अपनी छवि देखता है। यहाँ तक कि गांधी और नेहरू भी चार्ली का सानिध्य यानी समीपता चाहते थे। हमारे भारतीय समाज में सिर्फ एक होली का अवसर ऐसा है जब लोग अपने पर हंसते हैं और हमारी फिल्मों में भी त्रासदी होती है, करुणा होता है, हास्य होता है, लेकिन वे एक साथ नहीं आते। कभी प्रचलन ही नहीं रहा इस बात का। करुणा और हास्य को मिक्स ही नहीं किया गया, करुणा का हास्य में बदल जाना, इस तरह से फिल्मों में कभी दिखाया ही नहीं गया, क्योंकि यह हमारी मानसिकता है। लेखक कहता है कि हमारे समाज में नायक कम हैं, इन्हें गिने लोगों को ही हम दिलीप कुमार या अमिताभ बच्चन कहते हैं, लेकिन चार्ली या जॉनी वॉकर किसी भी व्यक्ति को कभी भी कह दिया जाता है, परिस्थितियों को देखते हुए कह दिया जाता है। कहने का अर्थ है कि हर व्यक्ति दूसरे को कभी ना कभी विदूषक समझता है, उस पर हंसने का अवसर ढूंढता है। जबकि चार्ली ने स्वयं पर हंसना सिखाया और स्वयं चार्ली सबसे ज़्यादा कब हंसता है खुद पर? जब वह स्वयं को अभिमानी, आत्मविश्वासी, सफल, सभ्य, संस्कृति की प्रतिमूर्ति, शक्तिशाली और श्रेष्ठ समझता है। चार्ली के स्वयं पर हंसने के फिनोमेनन को भारतीय जनता ने स्वीकार किया। इसीलिए लेखक कहता है कि सिद्धांत कला को जन्म नहीं देते, बल्कि कला अपने सिद्धांत स्वयं बनाती है। तो यह था पाठ चार्ली चैपलिन यानी हम सब। और इसमें एक बात विशेष और है कि लेखक ने चार्ली के व्यक्तित्व में भारतीयता के अंश होने की बात भी कही है, या भारतीयता से मिलते जुलते संस्कार की बात की है। तो यह किस आधार पर की है कि चार्ली चैपलिन की जो नानी थी वह खानाबदोश समुदाय की थी, और खानाबदोश समुदाय जिसे जिप्सी कहा जाता है यूरोप में, तो यूरोप में ये जिप्सी भारत से गए थे, भारतीय मूल के थे, तो इसी आधार पर उन्होंने ये बात कही है। इस पाठ से बार-बार आने वाले प्रश्न, चार्ली का भारतीयकरण किसे कहा, क्यों, गांधी नेहरू ने उनका सानिध्य क्यों चाहा, और चार्ली के व्यक्तित्व की विशेषताएं चार पांच बार आ चुका है। और इसके साथ साथ चार्ली चैपलिन के व्यक्तित्व को उसके जीवन संघर्षों ने किस तरह से संपन्न किया, मीन्स उनके व्यक्तित्व से संबंधित बातें आपको अच्छे से याद करनी है। तो इसके साथ ही यह पाठ समाप्त होता है। धन्यवाद।